नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज हम चर्चा करने वाले हैं एक जीवन की अटल सच्चाई, यानी कि एक पूर्ण सत्य के बारे में, जो कि है हमारी मौत, यानी कि हमारी मृत्यु। मृत्यु एक सबसे बड़ा सच है, हर एक को आनी है, हर एक इसके प्रभाव में आता है, हर एक ने जिसने जन्म लिया है वो मृत्यु जरूर पाएगा। पर मृत्यु और जन्म के बीच में जो हमारे बीच एक मन में एक ख्याल आते हैं कि हमारा अंत कैसा होगा, हम कैसे मरेंगे, क्या हम घर में मरेंगे, क्या हम घर से बाहर मरेंगे, हमारा अंत कहीं दुखदाई तो नहीं होगा। आपने देखा होगा कई लोग बहुत ही बुरी तरीके से, यानी कि उनका अंत बहुत ख़राब होता है। कई बार कई कंडीशंस ऐसी होती हैं जो बीमारियां होती हैं, कोई एक्सीडेंट होता है या कोई भी कारण होते हैं, यानी कि अंत समय इतना बुरा हो जाता है कि अपने लोग तक उनको कफन देने लायक नहीं रहते हैं। और यही एक जीवन का, जिसे कहते हैं कि एक इज्जत ना मिल पाना, एक कम से कम मृत शरीर को इज्जत ना मिल पाना, वो हमारे साथ ना हो या हमारे साथ ऐसी घटनाएं हो सकती हैं कि नहीं, ये हम ज्योतिष के थ्रू पता लगा सकते हैं। पर इतना ध्यान रखिए कि ज्योतिष के थ्रू हम ये पता लगा सकते हैं कि हमारा अंत कैसा होगा, हमारी लाइफ यानी कि हमारी आयु कितनी है, या एक गर्भ में संतान लड़का है या लड़की, ये बताना सबसे बड़ा गुनाह है और ये एस्ट्रोलॉजी रूल्स या एथिक्स के खिलाफ है। इसीलिए कोई भी ज्योतिषी astrologer इस बात की अगर किसी को बताता है तो ये लाल किताब या कोई भी ज्योतिष के नियमों के विरुद्ध है, इसीलिए ये बताया नहीं जाता है। हाँ, ज्योतिषी को ये गणनाएँ करके पता ज़रूर लग जाता है कि इसकी आयु इतनी हो सकती है या फिर ये कुछ इतना हो सकता है, पर ये बताना यानी कि आपने अपनी ज़ुबान से निकाला तो लाल किताब में ये कहा गया है कि ऐसे व्यक्ति को कोढ़ होगा, ऐसे व्यक्ति का अंत खराब होगा, यानी कि जो बताएगा ये सब चीज़ें ये गलत है। इसका कारण ये है कि जब जन्म मृत्यु ऊपर वाले के हाथ में है, तब आप कौन होते हो इस लीला, इस नियम के बीच में इंटरफेयर करने वाले। हमारी कोई वैल्यू नहीं है, इसीलिए ये चीज़ें बताना गलत है। गर्भ में पैदा होने वाले बच्चे के बारे में, अगर जो गर्भ में बच्चा है, अगर आप उसके बारे में बता दें कि वो लड़का है या लड़की, तो पाप आपके ऊपर आएगा। क्यों? क्योंकि आजकल भ्रूण हत्याएं होती हैं। लड़की अगर गर्भ में है तो अबॉर्शंस करा दिए जाते हैं, तो इसका पाप किसके सिर आएगा? इसका पाप astrologer, जो ज्योतिषी जो बता रहा है, उसके सिर पे आएगा। अब हमें समझना है कि अगर मान लीजिए हमारी कुंडली में एक कंडीशंस ऐसी आ जाती हैं कि कई बार व्यक्ति कहता है कि मेरा अंत कैसा होगा, क्या मैं अपने घर पे मरूंगा, यानी कि अपनी जद्दी घाट पर मरूंगा, या मैं परदेश में मरूंगा, या फिर मेरा अंत कहीं बाहर, जैसे लाशें पड़ी होती हैं, इंसान की कोई कदर करने वाले नहीं होते हैं, चील कौवे खा रहे होते हैं, या लाशें कहीं दब गईं, कुछ हो गया, बहुत सारी चीज़ें कंडीशंस होती हैं, यानी कि वो अपने लोगों से वंचित रह गया, उसको कफन देने वाला भी कोई नहीं रहा।
या उनका अंत ऐसा रहा, दुखदाई रहा, वो दस दस साल बीस बीस साल पलंग पर ही पड़े हैं, कराह रहे हैं, ये सब चीज़ें कैसे पता लगती हैं? कंडीशंस मैं आपको तीन बताऊंगा। पहली कंडीशन होती है सूर्य की। अगर आपकी कुंडली में सूर्य खाना नंबर सात यानी कि सेवन्थ हाउस का है, तब ऐसे केस में ये कहा गया है कि ऐसा व्यक्ति परदेश में ज़रूर काम कर दे, परदेश में ज़रूर रहे, बाहर ज़रूर रहे, यानी कि घर से बाहर रहे, पर उसकी जो मृत्यु होगी वो अपने ही घर पर आकर होगी, अपने ही मकान में आकर होगी। तो ये बहुत अच्छी बात है कि इंसान का अंत कम से कम ऐसा होगा कि वो अपने लोगों के बीच में उसका अंत होगा। अब कई बार कंडीशन आती है कि इंसान का जो आखिरी समय होगा वो कष्टपूर्ण तो नहीं है, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स तो नहीं है उसकी लाइफ में, कहीं उसकी लाइफ ऐसी रहे कि वो अंत समय कराह कराह कर निकल रहा है। यानी कि खाना नंबर आठ, अगर खाना नंबर आठ आपके जीवन में परेशानियां दर्शाता है, बीमारियां दर्शाता है, आयु को दर्शाता है, तो खाना नंबर तीन यानी कि थर्ड हाउस एक ऐसा हाउस होता है जो आपकी रूह के निकलने का रास्ता दर्शाता है। यानी कि अगर तीसरा खाना, खाना नंबर तीन, अगर वहाँ पर पापी ग्रह हैं, मान लीजिए वहाँ पर राहु आ गया, तो राहु आएगा तो आपका अंत अचानक होगा, केतु आएगा तो आपका अंत अचानक भी होगा, और साथ ही साथ इतना ज़रूर है कि आपका एक जीवन कष्ट पूर्ण होगा, आखिरी समय वो कहीं ना कहीं कठिनाइयों भरा होगा, कोई ना कोई बीमारी रह सकती है, आप कुछ ना कुछ समय तक लंबे बेड रिडन रह सकते हैं, कुछ ना कुछ ये समस्याएं रहेंगी कि एक लंबा जो आपका एक सफ़र होगा, एक रूह निकलने का, वो थोड़ा सा लंबा हो सकता है। अब इन सब चीज़ों का हमें पता लग गया, बाकी और भी बहुत सारे फैक्टर्स हैं, पर आपको मैं तीन जो मुख्य फैक्टर बता रहा हूँ, ये खाना नंबर आठ, खाना नंबर तीन, खाना नंबर सात, इन खानों को देखकर भी ये अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि इंसान की तेरा आखिरी समय कैसा होगा, कि तेरा आखिरी समय ज़्यादा प्रॉब्लम वाला तो नहीं होगा। अब बाकी इनके उपाय तो मैंने आपको बताए ही हैं। मान लीजिए केतु खाना नंबर तीन में है या शनि खाना नंबर आठ में है या सूर्य खाना नंबर सात में, इनके उपाय बता चुका हूँ। फिर भी आपको इन जनरल कुछ कुछ उपाय बता देता हूँ। खाना नंबर तीन का अगर केतु होगा तब ऐसे केस में आपको कानों में सोना पहन के रखना है, कुत्ते की सेवा करनी है, कुत्ता पाल सकते हैं, और साथ ही साथ अपने दरवाजे पर मुख्य जो दरवाज़ा होता है उस पर आप तांबे का चौकोर टुकड़ा लगा के रखिए। आपको हड्डियों वगैरह की अगर दिक्कत आती है, पेशाब की दिक्कत आती है, या फिर आपके शरीर पर कहीं ना कहीं स्किन के प्रॉब्लम्स होते हैं, तो अपने पैरों के अंगूठों में चांदी के छल्ले या फिर सफ़ेद रंग का रेशम का धागा बांध के रखिए। सूर्य खाना नंबर सात वालों के लिए एक हिदायत साफ तौर पर दी जाती है कि ऐसे व्यक्ति को अपने जीवन साथी का मान सम्मान करना है और साथ ही साथ घर में बनने वाली रोटी का पहला टुकड़ा टुकड़ा जो होता है वो आप अपने, आजकल तो चूल्हे होते नहीं हैं, पर आप अपने गैस पर आहुति के रूप में अगर देते रहेंगे तो बहुत ही आपकी गृहस्थी चलती रहेगी, क्योंकि यहाँ पर गृहस्थी सुख को सूर्य खाना नंबर सात का खराबियाँ देता है। इंसान के जीवन में मैरिड लाइफ की प्रॉब्लम आती है, खुद की सेहत को प्रॉब्लम आती है, पेट की दिक्कतें रहती हैं, संतान संबंधी कहीं ना कहीं प्रॉब्लम रहती हैं और रिज़्क या आमदनी करियर लाइफ में कहीं ना कहीं नीच सूर्य के प्रभाव आते हैं। ऐसे केस में काली गाय, खासकर बिना सींग वाली गाय को अगर आटे का पेड़ा, चने की दाल और गुड़ डाल कर देते रहेंगे तो बहुत अच्छे सूर्य के इफेक्ट्स आएंगे। और सावधानी के तौर पर यह कहा जाता है, खाने में जितना नमक है आपके उतना ही नमक आप इस्तेमाल करिए, ऊपर से एक्स्ट्रा सॉल्ट खाने की आदत को आप छोड़ दीजिए। नमक ज़्यादा खाना सूर्य मंदे की निशानी है। और इसके साथ साथ एक बेस्ट उपाय और समझिए सूर्य का। सूर्य अगर खाना नंबर सात यानी कि सेवन्थ हाउस का है आपका, तो ऐसे केस में इंसान को मान सम्मान, करियर लाइफ की प्रॉब्लम आती है, पर इसका उपाय ये है कि तांबे के चौकोर स्क्वायर पीसेस सेवन यानी कि सात चौकोर पीसेस आप कहीं पर भी वर्ष में दो बार, तीन बार, चार बार जब भी मौका मिला करे, आप तांबे के चौकोर टुकड़े कहीं पर भी बाहर जो ज़मीन है वहाँ पर आप दबाते रहें तो सूर्य मंदे के प्रभाव यहाँ पर नहीं मिलते हैं। इसका लॉजिक ये है कि सूर्य को सही करने के लिए मंगल और बुध इन दोनों को मिलाकर हम यहाँ पर सूर्य को सपोर्ट देते हैं, क्योंकि मंगल ने की आकृति है चौकोर और जो तांबे के पीस हैं वो, और यहाँ पर बुध की ज़मीन है, इसीलिए यहाँ पर हम बुध और मंगल की सपोर्ट देके सूर्य के मंदे प्रभावों को दूर करते हैं। तो दोस्तों ये सब छोटी-छोटी जानकारियाँ हैं, बाकी और जानकारियों के साथ दोबारा फिर मिलेंगे। तब तक के लिए अपने सुभाष भाई को आज्ञा दीजिए। नमस्कार।